हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं शांतनु सिंह एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं A T P star learning platform पे। बच्चों, एक सवाल था, बहुत दिनों से बच्चे पूछ रहे थे कि सर हमें प्रैक्टिस कहाँ से करनी चाहिए, तो आज मैं उसी के बारे में बताने वाला हूँ। चाहे आप जेई के स्टूडेंट हो या नीट के स्टूडेंट हो या फिर आप बिटसेट की तैयारी कर रहे हो, कहाँ से आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो सके और कितना क्वेश्चन करना चाहिए प्रैक्टिस, इस पे भी अपनी चर्चा होगी, ठीक है ना। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं कि वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। और हमारा दोनों batch Eklavya three point O और warrior three point O already launch हो चुका है, क्लासेस चल रही हैं, और अभिमन्यु बैच ये भी लॉन्च हो चुका है। तो अभी भी टाइम वेस्ट मत करो, अगर तुम किसी ऑर्गेनाइज्ड कोर्स की तलाश में हो तो तुम ये दोनों बैचेस में से कोई एक बैच ज्वाइन कर सकते हो। फीडबैक के लिए तुम इसमें ऑलरेडी इनरोल्ड बच्चों से बात कर सकते हो कि क्लासेस बहुत प्लान्ड शेड्यूल्ड है और बच्चों को बहुत मज़ा भी आ रहा है, ठीक है ना। फाइन, तो आज का डिस्कशन जो है हम उसकी बात करते हैं। देखो, अब दो कैटेगरी के बच्चे होते हैं, एक जो ऑलरेडी कोचिंग में इनरोल्ड है, जो कहीं ना कहीं पढ़ रहे हैं, और एक ऐसे जो कहीं ना कहीं सेल्फ स्टडी के भरोसे हैं या यूट्यूब के भरोसे हैं, जिनके पास कोचिंग मटेरियल ऐसा कुछ नहीं है। यार जो कोचिंग में ऑलरेडी इनरोल्ड हैं उनको कुछ एक्स्ट्रा करने की आवश्यकता नहीं होती, वो तो अपने टीचर की बात फॉलो करें, जो टीचर उनको बता रहे हैं, जो कोचिंग मटेरियल उनको मिल रहा है, उससे ज़्यादा उनको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन ऐसे बच्चे जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या यूट्यूब के भरोसा हैं, यार उनके लिए सबसे बेस्ट कोचिंग मटेरियल क्या होना चाहिए, आज इसकी बात करते हैं। सबसे पहला अपना कैटेगरी क्या आता है, वो आता है जेई मेंस। अगर तुम जेई मेंस की तैयारी कर रहे हो, जैसे कि मैं तुम्हें बताऊं कि आ, दो हज़ार उन्नीस का सवाल दो हज़ार बीस में इतने सारे पेपर्स हुए हैं, बारह आठ कितने सारे पेपर्स हुए हैं, उस पी वाई क्यू की जो इतने सारे तुम्हारे पास पुल बन गया क्वेश्चन का, तुम सोचो दो हज़ार उन्नीस में लगभग चार सौ अस्सी सवाल आए थे। चार सौ अस्सी सवाल सिर्फ फिजिक्स की बात कर रहा हूं मैं, सिर्फ फिजिक्स की बात कर रहा हूं, चार सौ अस्सी सवाल। और इस बार भी पता नहीं, बहुत सारे क्वेश्चंस कॉमन रहते हैं, कॉमन कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड रहते हैं, बट मेरा कहने का ये सेंस है कि जो इतना सारा क्वेश्चंस का पुल बना हुआ है P Y Q J E mains का, सबसे पहला काम तुम्हारा यही होना चाहिए कि तुम उनको लगाओ। अगर तुम्हारे पास कोई मटेरियल नहीं है तो उससे बेस्ट मटेरियल पूरे मार्केट में अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस का पुल है तुम्हारे पास, वो भी चैप्टर वाइज बुक्स मार्केट में ऑलरेडी अवेलेबल है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है अगर तुम जेई मेंस को टारगेट कर रहे हो। अब इनके अलावा पी वाई क्यू तुम एडवांस की कर सकते हो। कई बार होता है कि सर आ, मैंने ये सारे लगाए हुए बट एक कॉन्फिडेंस की कमी आ रही है, होता ही है, कॉन्फिडेंस नहीं आता, क्योंकि यार कॉन्फिडेंस तभी आता है जब आप क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा लगाते हो। तो अगर कॉन्फिडेंस बूस्टअप करना है तो तुम जेई एडवांस के सिंगल करेक्ट क्वेश्चन लगा सकते हो, एस सी क्यू, बस। मल्टीपल मत करना, मैट्रिक्स मैच मत करना, पैराग्राफ मत करना, इंटीजर टाइप मत करना। तुम क्या कर सकते हो, सिर्फ सिर्फ तुम एस सी क्यू लगा सकते हो, सिंगल करेक्ट जेई एडवांस का कंसेप्ट बिल्डअप, मतलब थोड़ा और बूस्टअप करने के लिए, कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने के लिए, ठीक है।
उसके अलावा जो एस सी वर्मा है, ये तो तुम्हें पता ही है, ये बेस्ट है। इसका objective, short answer, priority wise, पहले ऑब्जेक्टिव, फिर शॉर्ट आंसर, फिर एग्जाम्पल, उसके बाद एक्सरसाइज। सर आपने एक्सरसाइज को लास्ट में क्यों रखा? क्योंकि जब तुम इन दोनों को लगा लोगे तो तुम्हें ऐसा पता चलेगा कि कई सारे क्वेश्चंस जो एस सी वी के एक्सरसाइज में हैं वो कहीं ना कहीं तुम्हें यहीं पर मिल गए, तो वो एक तरह का रिपीटेशन हो जाएगा। लेकिन जो ऑब्जेक्टिव है, जो शॉर्ट आंसर है, वो बहुत अच्छे, बहुत प्यारे सवाल हैं, वो तुम्हारा कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसलिए प्रायोरिटी कैसे हमने दिया, objective, short answer, example, then exercise. तो ये करो, ये करो, जेईई मेंस में इससे ज्यादा तुम्हें करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब मैं बात करता हूं जेईई एडवांस की। तो यार जेईई एडवांस में ये तो करना ही है भाई, ये तो करना ही है, इसमें तो सब कुछ ही करना है। उसके अलावा एडिशनल में जो मैंने एस सी क्यू की बात की थी उसमें सब कुछ ही करना है। मतलब अभी तक जेईई एडवांस में जितने भी सवाल आए हैं, बयालीस और तैंतालीस, जितने भी सवाल आए हैं ये बयालीस इयर्स में, चाहे वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन क्यों ना हो, क्योंकि कई सारे इस बार के जो नए नए बुक्स आते हैं उसमें वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन देते ही नहीं है। मतलब वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन पता नहीं वो हटा ही देते हैं क्योंकि अब पूछे नहीं जाते। बट ऐसी बुक लेना जिसमें नाइनटीन एटी नाइन या नाइनटीन नाइंटी थ्री में जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते थे, डिस्क्रिप्टिव पेपर होता था, वो बुक लेना और वो सारा जेईई एडवांस का एक एक सवाल लगाना। बहुत अच्छे सवाल है, ट्रस्ट मी, बहुत अच्छे सवाल है। उसके अलावा तुम आई इरोडोव के सेलेक्टेड प्रॉब्लम्स कर सकते हो, जिनका वीडियो मैंने ऑलरेडी कई बार बना चुका हूं मैं। लेकिन कई लोग पूछते हैं कि सर आई इरोडोव में सेलेक्टेड प्रॉब्लम में आपने मैकेनिक्स में कोई सिलेक्शन नहीं करवाया। यार मैकेनिक्स में लगभग सारे ही क्वेश्चंस किए जा सकते हैं, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में थोड़े बहुत ऐसे सवाल होते हैं जो तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, बट हाँ मैकेनिक्स से सारे सवाल किए जा सकते हैं आई इरोडोव के, इसीलिए मैंने उसमें सेलेक्ट नहीं करवाया था। तो ये दोनों मिलाकर एडवांस की तैयारी की जा सकती है, ये एक्सक्लूसिव मेंस के लिए। इतना ही करने में तुम्हें बहुत वक्त लग जाएगा, ट्रस्ट में, इतना ही करने में तुम्हें बहुत वक्त लग जाएगा, उस पर हम आएंगे। अब आते हैं बिटसेट और नीट पे। जो एक्सक्लूसिवली बिटसेट की तैयारी कर रहे हैं या हो सकता है कि प्लान कर रहे होंगे, उनके लिए बिटसेट का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आता है, बुक्स आते हैं, दिशा पब्लिकेशन का भी आता है, अरिहंत का भी आता है, पीवाईक्यूज आते हैं, ठीक है, बिटसेट के पीवाईक्यूज भी आते हैं। उसके अलावा जेईई मेंस के इजी वाले क्वेश्चन, टफ वाले नहीं, इजी वाले क्वेश्चंस वो तुम लगा सकते हो, क्योंकि बिटसेट में डायरेक्टली क्वेश्चंस होते हैं, तो जेईई मेंस में कई सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो डायरेक्टली होते हैं, तो प्रैक्टिस के लिए उनको कर सकते हो। उसके अलावा एनसीईआरटी को लेकर चलना है, अगर तुम बिटसेट की तैयारी कर रहे हो तो N C E R T book is the best book, चाहे वो कॉर्नर में बॉक्स में रखा हो वो भी। उसके अलावा बिटसेट और नीट को मैं कंबाइन बता रहा हूं। उसके अलावा P Y Q of NEET examination, BITSAT की तैयारी कर रहे हो तो नीट की भी पीवाईक्यू करनी चाहिए तुम्हें, और नीट की तैयारी कर रहे हो तो बिटसेट की भी पीवाईक्यू करनी चाहिए। ऐसा क्यों बता रहा हूं मैं? क्योंकि लगभग क्वेश्चंस का लेवल और पैटर्न सेम होता है, इधर चालीस उधर पैंतालीस लगभग, और लेवल भी बिल्कुल लगभग सेम ही होता है, दोनों में एनसीईआरटी कवर की जाती है, ठीक है। उसके अलावा एससीवी का सिर्फ सिंगल करेक्ट ऑब्जेक्टिव ये करना है तुम्हें। एससीवी में एक्सरसाइज करने की आवश्यकता नहीं है, ऑब्जेक्टिव टू करना इतना भी इसेंशियल नहीं है, और शॉर्ट आंसर कर सकते हो, लेकिन ऑब्जेक्टिव वन किया जा सकता है क्योंकि कंसेप्चुअल सवाल होते हैं। तो ये सारी चीजें उनके लिए है जो नीट या फिर बिटसेट कर रहे हैं। मतलब ये कंप्लीट बोल रहा हूं मैं, ये पूरा ये पूरा पोर्शन ये उनके लिए है जो नीट या फिर बिटसेट को टारगेट कर रहे हैं। अब बात होती है कि सर कितने प्रॉब्लम्स एक दिन में लगाने चाहिए। कॉमन सवाल है, सर कितने प्रॉब्लम्स लगाने चाहिए। देखो एडवांस वाले प्रॉब्लम की बात तो मैं अभी नहीं करूंगा, अभी मैं फिलहाल मेंस और इनकी बात करूंगा। देखो तुम्हारी अगर पढ़ाई, अगर तुम रोज टू आवर्स ईच सब्जेक्ट देते हो तो थर्टी मिनट तुम्हें रिवीजन में देना चाहिए and one hour thirty minute, ये मैं मिनिमम बात कर रहा हूं, मिनिमम अगर तुम दो घंटे देते हो सेल्फ स्टडी में, मिनिमम इतना तो देना ही चाहिए, इससे कम नहीं देना चाहिए आप। हर सब्जेक्ट में मिनिमम तुम्हें दो घंटे सेल्फ स्टडी को डेडिकेट करनी चाहिए। थर्टी मिनट रिवीजन के लिए रखो। रिवीजन में शॉर्ट नोट्स, पुराने चैप्टर्स, पुराने लेक्चर्स, उसके अलावा ऐसे क्वेश्चंस जो तुमसे पहली बार नहीं बने थे उनको तुम थर्टी मिनट्स में रिवाइज कर सकते हो। ये बहुत क्रूशियल पार्ट है तुम्हारी तैयारी का। अगर रिवीजन नहीं करोगे तो हो सकता है जब रोटेशन पढ़ रहे होगे काइनेमेटिक्स भूल जाओ, जब ट्वेल्थ का चैप्टर पढ़ रहे हो तो इलेवेंथ पूरा ही गोल हो गया। ये थर्टी मिनट्स अपने को इसीलिए वो फ्लो में रहना चाहिए। आ रही है बात समझ में? वन आवर थर्टी मिनट्स का टाइम बचा, एक घंटा तीस मिनट में एटलीस्ट पच्चीस सवाल तुम्हें रोज कोशिश करने चाहिए कि मैं कर लूं। मेंस और इसकी लेवल की बात कर रहा हूं, नीट और बिटसेट की बात कर रहा हूं। मेंस लेवल के एटलीस्ट पच्चीस सवाल, पच्चीस सवाल डेढ़ घंटे में तुमसे हो जाने चाहिए। तो तुम्हारा टारगेट क्या होना चाहिए कि मेरे को पच्चीस क्वेश्चंस हर दिन करने हैं, हर दिन मेरे को पच्चीस सवाल करने हैं। यार मैं क्लियरली बताऊं तो पूरी फिजिक्स या केमिस्ट्री मान लो कि यार केमिस्ट्री में तो खैर डेढ़ घंटे में और ज़्यादा सवाल हो जाएंगे। अगर मैं फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो लगभग अगर मैं पच्चीस सवाल रोज करता हूं तो हंड्रेड डेज के आसपास में मैं पच्चीस सौ सवाल कर लूंगा। तो पच्चीस सौ से तीन हज़ार क्वेश्चंस अगर तुम पूरी फिजिक्स में कर लेते हो तो तुम्हारे सिलेक्शन के लिए इतने सवाल काफ़ी होते हैं। बट ऑब्वियसली सवाल वेरिएशन होने चाहिए। अब ऐसा नहीं कि v बराबर u plus A T पे ही पंद्रह सवाल कर लिए, वेरिएशन वाले बोल रहा हूँ।
इतने सारे मटेरियल में तुम्हें कई सवाल रिपीटेडनेस मिलेंगे कि सर ये तो मैंने यहाँ किया था, ये तो यहाँ मिल गया, तो कोई बात नहीं, उससे तुम्हारा क्या होगा, थोड़ा प्रैक्टिस ही हो जाएगा। तो ऐसे तो छांट नहीं पाओगे कि सर ये अगर ऐसा लगे तो तुम उसको स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये कंप्लीट मटेरियल है उनके लिए जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या किसी कोचिंग में इनरोल नहीं है। वैसे मैं क्लियरली बताऊं, अगर तुम एटीपी के बैचेस में इनरोल होते हो तो हम लोगों का मेन एम रहता है कि हम लोग इनको कवर करवा देते हैं कोचिंग के मटेरियल, मतलब एटीपी का जो मटेरियल है उसमें हम लोग इनको भी इंक्लूड कर देते हैं। सारा तो इंक्लूड नहीं हो पाता, लेकिन कहीं ना कहीं चाहे वो क्लास इलस्ट्रेशन हो चाहे वो मटेरियल हो, सब में इंक्लूड कर देते हैं। बट हर जगह की बात ऐसी नहीं होती, तो इसीलिए जहां पे ऐसा नहीं होता एटलीस्ट इनको तो किया करो, क्योंकि ये तुम्हारी प्रिपरेशन में चार चांद लगा सकते हैं। तुम्हारे पास पुल है, एक पुल तैयार है, ठीक है ना। तो ये अपना हो गया, मटेरियल की बात हो गई, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, all the best.